Hello and welcome, स्वागत है आप सभी का महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। और हर दिन की तरह आज भी मैं लेके आई हूँ आपके लिए lots of current affairs, right. And, uh, सबसे पहले हम ये डिस्कस कर ले कि हमारे अपकमिंग बैचेस कौन-कौन सी हैं, जो कि हर दिन मैं आपको बताती हूँ। हमारे अगस्त महीने की जो अपकमिंग बैच है वो 4 तारीख से शुरू हुई है और 25 तारीख तक है। 4 तारीख की तो बैचेस आ चुकी हैं। अब नेक्स्ट बैच जो है वो 11 अगस्त 2021। तो अगर आपने इनरोल नहीं किया है और अगर आपको घर बैठ के अच्छे तरीके से तैयारी करने की, अ, नीड फीलिंग ऐसी आ रही है तो आप हमारी वेबसाइट पे जो है विजिट कर सकते हो और अधिक जानकारी वहाँ से इनकलकेट कर सकते हो, राइट। एंड इसके बाद हम मूव करते हैं अपने स्टूडेंट्स की तरफ, जो कि हमारे चैट बॉक्स में काफ़ी एक्टिव है मॉर्निंग से, तो मैं देख लेती हूँ यहाँ पे अनुराग शुक्ला जी हैं एंड उसके बाद आर डी डेविड स्टोन जी, आशीष सिंह जी हैं, नैनीत राहुल जी हैं, उसके बाद जो है प्रियांश अजनबी हैं, उसके बाद हम देखेंगे प्रभास जो है, अ, यूटिलिटी है एंड उसके बाद जो है विकल्प जी है, संदीप हैं, मीनाक्षी जंजारिया एंड उसके बाद जो है पायल कुंडू, अमित शर्मा, अ, गौरव सिंह, अभिनव कुमार और जो है अर्चना पॉल, ये हमें दिखाई दे रहे हैं। तो आपको क्या करना है, जो भी हमारे चैट बॉक्स में स्टूडेंट्स हैं, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग। तो करना क्या है, आप सभी को क्लास की लिंक शेयर करना है, ठीक है। गुड मॉर्निंग राहुल जी, क्लास के लिंक शेयर करें और हम देख लेते हैं हमारी थॉट्स क्या है आज के दिन की। थॉट्स की हम बात करें तो हर दिन अपने दिन की शुरुआत हम एक अच्छे थॉट से करते हैं। तो what is it, believe you can and you will. सबसे बड़ी चीज़ है ये वाला जो शब्द दिख रहा है ना, बिलीव, यही हमारे को अपने नहीं, अंदर नहीं होता। क्या हम ये कर सकते हैं? हम कभी-कभी अपने दोस्तों से पूछते हैं, ये हम जो कर रहे हैं ठीक है ना, मेरा हो जाएगा ना भाई, मेरा हो जाएगा ना भाई, तेरा ऐसा हो रहा है मेरा होगा कि नहीं भाई, मेरे को डर लग रहा है। ये सब निगेटिव वाला चीज़ होता है। अपने, अपनी चीज़ों को, अपने पोटेंशियल को दूसरे के हाथ में मेजर करने के लिए कभी ना दीजिए, वो निगेटिव फीलिंग आएगा। अपने ऊपर, स्वयं के ऊपर विश्वास कीजिए, स्वयं के ऊपर विश्वास कीजिए और ये सोचिए कि आप भी कर सकते हो। You can, you can, I can, ये सोचना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट हम बात करें तो देखिए, अगर आपने नहीं देखा है हमारी जो एपिसोड जो हमने कल डिस्कस किया आपके साथ, पहली बार ओलंपिक जीतने वाली, ओलंपिक में जाने वाली और मेडल लेकर के आने वाली, वो भी ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है, नाम है आप देख रहे हो लोवलीना बोरगोहेन। तो ये जो है लोवलीना बोरगोहेन ने जीता है तीसरा मेडल भारत के लिए। और सबसे अच्छी बात है कि तीनों मेडल लाने वाली जो है हमारी फीमेल ही थी। अच्छा, चौथा मेडल हमारा फिक्स हो चुका है कि चौथा मेडल तो हमारा आ रहा है, वो भी सिल्वर। अगर हमारे प्लेयर्स, अब बताइए मुझे कौन है जो चौथा मेडल हमें लाके देगा? सिल्वर तो एकदम हाथ में है, लेकिन हम गोल्ड से एक कदम दूर है। बस गोल्ड आ जाए, बस अब सीक्वेंस पूरा होना चाहिए ना, सिल्वर आ गया, ब्रॉन्ज आ गया, गोल्ड की ज़रूरत है। तो चौथा मेडल भी हमारा पक्का, बस आ जाएगा तो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, नेक्स्ट बात करेंगे तो कल के क्वेश्चंस की। तो कल का क्वेश्चन जो है ये सभी ने सही आंसर दिया था, आंसर स्पीकर होगा, बिल्कुल सही आंसर था। और नीरज चोपड़ा नहीं जी, नीरज चोपड़ा नहीं, नीरज चोपड़ा नहीं, नीरज चोपड़ा नहीं, एक और, एक और मैं हिंट कर दूं, दाहिया समथिंग कुछ, आगे वाला नाम बता दो आप, मैं इतना हिंट कर दी, मतलब नाम ही बता दी। चलो ठीक है, डिस्कस करेंगे आगे। <clears throat> तो हम यहाँ देखेंगे, यहाँ हम बात करते हैं जो जो सही आंसर किए थे, जिस स्टूडेंट ने किया था सही आंसर, तो आशीष सिंह जी है, आर डी डेविड स्टोन जी है, सरिता रावत, उसके बाद पारिक आकाश, उसके बाद वेंकटेश्वर नायक, दीपिका थापा, प्रतीक मिश्रा और जो है सुब्रजीत पटनायक, और उसके बाद हम देखेंगे प्रियांश अजनबी, अभिनव कुमार, मनीष चौधरी, शालिनी तिवारी और वीना आर, एंड उसके बाद जो है आ, हम देखेंगे राजवीर कपूर और ज्योति साहू। तो इन सभी ने किया था सही सही आंसर, तो इनका नाम मैं एज इट इज़ मेंशन की हूँ। आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि अगस्त के इस वीक में, अगस्त के इस वीक में जो है क्या इम्पोर्टेंस है। तो देखिए इंटरनेशनल बी डे जो कि एक अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं हम, उसके बाद फ्रेंडशिप डे भी हमारा एक अगस्त को इस बार हो गया था। इसके बाद हम बात करते हैं national mountain climbing day is again एक अगस्त, और उसके बाद हम देखेंगे यॉर्क श्रीन डे जो होता है वो भी एक अगस्त को हमने सेलिब्रेट किया। और यूएस की जो कोस्ट गार्ड डे है वो भी चार अगस्त को सेलिब्रेट की जाती है। हिरोशिमा डे छः अगस्त और एक तारीख से सात तारीख तक जो है वो एक वीक के रूप में यानी वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग डे मनाया जा रहा है। इवन सात तारीख को एक और जो कि नेशनल हैंडलूम डे है, ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए अब देखो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बता दूं, अब यूएस कोस्टल गार्ड डे हम पढ़ रहे हैं पर हमारे एग्जाम में ज़रूरत नहीं है, नहीं ज़रूरत है। यहाँ से इससे दो ही क्वेश्चन बन रहे हैं, दो या तीन, हार्डली पकड़ लो तो तीन। तो एक तो आपको जो है ये पूछा जा सकता है कि जो है वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग डे जो है वीक कब सेलिब्रेट किया गया, तो ये आपको एक से सात अगस्त याद रखना है। दूसरा नेशनल हैंडलूम डे ये आपको याद रखना है। उसके बाद तीसरा जो है नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे ये भी याद रखना है। तो तीन क्वेश्चन बन गए। यहाँ पे इसको देख सकते हो, ये वाली देख सकते हो, हार्डली हार्डली इसको देख सकते हो। तो तीन से चार क्वेश्चन बस। तो समझ रहे हैं ना कि कितना ज़्यादा हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं क्वेश्चन बनते। जो भी नेशनल है, ठीक है, और इंटरनेशनल डे है वही याद रखना है और अन्यथा याद नहीं रखना है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट हम हाइलाइट्स की तरफ। और हमारा हाइलाइट्स क्या है, इसेंशियल डिफेंस सर्विसेज जो है बिल के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात हो गई इसेंशियल माने अति आवश्यक, डिफेंस यानी रक्षा और सर्विस। तो अभी आप समझिए क्या बातें हो रही हैं। तो बातें बड़ी हैं, बातें बड़ी क्या हैं, तो हमारी पार्लियामेंट में, हमारी लोकसभा में जो है बिल पास हो गया है और वो बिल जो है इसेंशियल डिफेंस सर्विसेज बिल से संबंधित है। इसमें हुआ क्या है कि जो हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज होती हैं, जो गवर्नमेंट की अपनी गवर्नमेंट ओन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज जो हैं, वहाँ के वर्कर स्ट्राइक नहीं कर सकते हैं। Point to be noted, government के जो भी अपनी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, समझ गए, तो वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में काम करने वाले जो स्टाफ होते हैं उनको स्ट्राइक करने का अधिकार नहीं है। अब वो स्ट्राइक किसी भी ग्राउंड पे नहीं कर सकते। इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है आपको इतना ही याद रखना है। अब यहाँ पे बोला गया है कि जो वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं स्पेसिफिकली मेंटेनेंस के लिए, इसेंशियली, समझ गए, जो आर्मी के लिए बहुत ज़रूरी है। मतलब अगर वो सर्विस ना मिले तो हमारी आर्मी के द्वारा जो एफर्ट्स लगाए जाते हैं, जो काम किया जाता है, वो बिल्कुल फीका पड़ जाएगा। अगर आप समझिए हमारे पास गन नहीं होगा तो हम रक्षा कैसे कर पाएंगे। हम अगर डिफेंस से लेस, अगर हमारी जो औजारें हैं, हमारे जो टूल्स हैं, वो हमारे पास नहीं हो पाएँगे तो हम कैसे अपने कंट्री की रक्षा कर पाएँगे? और इसकी कमी कब पड़ सकती है? इसकी कमी अगर पड़ सकती है कि अगर हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर जो है वो बैलेंस अप्रोच हमारे साथ ना दिखाएँ तो बिल्कुल ये गड़बड़ हो सकती है। तो इसलिए जो है उनको स्ट्राइक पे जाने का, क्योंकि उनके कंधे पे जॉब नहीं है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो उन्हें करनी है, वो किसी आर्मी से कम है नहीं। और अगर हमारी आर्मी स्ट्राइक पे चली जाएगी तो फिर कुछ बनेगा, कुछ होता है, नहीं होता है। तो उसी तरह से यहाँ पे ये बात कही गई है, याद रखेंगे। अच्छा, इसके साथ साथ सरकार को भी कुछ बोला गया है। सरकार को बोला गया है कि आपको भी, सरकार ने डिसाइड किया है कि सरकार को, अब देखो बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो प्राइवेट पार्टनरशिप कर रही हैं गवर्नमेंट के साथ peer to peer tie up कर रही हैं, डिफेंस के लिए काम कर रही हैं वो भी, ठीक है। और सरकारी जो है वो गवर्नमेंट की जो ओन है वो तो है ही। तो अभी कायदे से होता क्या है कि गवर्नमेंट को भी ये डिसाइड करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि ये सर्विसेज जो है इसेंशियल डिफेंस सर्विस के लिस्ट में आती है कि नहीं। और अगर हम डिटेल से बात करें, बैकग्राउंड को देखें, तो इस तरह की जो बिल है, यानी डिफेंस से संबंधित जो बिल है, ये बिल जो है एक्चुअली में इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट 1947 का जो है पार्ट है, हम कहेंगे इंक्लूड किया गया है। ये जो इंक्लूडिंग किया गया है इसेंशियल डिफेंस सर्विसेज, ये इस बिल में, इस एक्ट में इंक्लूड किया गया है। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट 1947 के तहत इसेंशियल डिफेंस सर्विसेज आते हैं, ठीक है। अब हम बात करें इंडिया के अंदर, तो इंडिया के अंदर जो होते हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड्स होते हैं, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड्स होते हैं जो कायदे से आते हैं डिफेंस मंत्रालय के अंदर। तो डिफेंस जो मिनिस्ट्री है हमारी वो देखती है। अगर हम बात करें इस बोर्ड के हेडक्वार्टर की, तो हेडक्वार्टर जो है ये कहाँ पे है, ये कोलकाता में है, ठीक है। और अगर हम बात करें कि अभी तक हमारे यहाँ कितनी, हमारे यहाँ कितनी जो है इस तरह की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, तो देखो मेजर 37 है बट ओवरऑल 41 है, है ना। जो मेजर जो बड़ी है वो 37 है, पर अगर पूरी संख्या बोले हम तो 41 है। इम्पॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम यहाँ पे। अच्छा, ये काम कब से कर रही है, ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री सेटअप कब से हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो है अंग्रेजों के शासनकाल यानी 1712 में ही सेटअप की गई थी, याद रखोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो नेक्स्ट आर्टिकल हमारा जो है वो <clears throat> नेक्स्ट आर्टिकल हमारा बहुत ही अच्छा वाला आर्टिकल है, आपको देख के भी समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे क्या बातें की जा रही है। बातें की जा रही है सोलर पंक के बारे में। सोलर पंक क्या होता है, व्हाट इज सोलर पंक। आप एक काम करो, क्लास के लिंक शेयर करो जल्दी जल्दी। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं सोलर पंक जो है वो क्या होता है। देखिए ये एक तरह का आर्ट है, ये एक तरह का आर्ट ऑफ मोमेंट है जो ये दर्शाता है कि किस तरह से जो फ्यूचर में, जो फ्यूचर है हमारा, वहाँ पे किस तरह से हम अपने पेड़ पौधे को जो है उगा सकते हैं, अपने घर में ही गार्डन सेटअप कर सकते हैं। इस तरह का कंस्ट्रक्शन बना करके आप देख रहे होंगे फिगर में आपको दिखाई दे रहा है कि बिल्डिंग है काफ़ी बड़ी सी और काफ़ी अलग डिज़ाइन से बनी हुई है। उसमें ऐसे स्ट्रक्चर्स है, ऐसा प्लेस स्पेस दिया गया है जहाँ पे प्लांटिंग की जा सके, ट्री प्लांटिंग, ट्री सैपलिंग जो है, छोटा सा प्लांट जो है, प्लांट सैपलिंग की जा सके। तो ये यहाँ बनाया गया है, वह- समझ गए। और ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन फ्यूचर हमारी पॉपुलेशन तो इतनी ज़्यादा बढ़ रही है कि हमें पैर रखने का जगह नहीं है, तो हम पेड़ तो लगाएंगे नहीं, ऑलरेडी हम पेड़ काटेंगे ये तो एकदम तय है, और हम ये कर भी रहे हैं। और आपको बता दें कि जितने भी मिडिल इनकम कंट्री होते हैं तो उनका ग्राफ भी कुछ इस तरह का ही बनता है। वो जितना ज़्यादा अपने इकोनॉमी को, क्यूजनेट्स कर्व भी यही कहता है, वो जितना ज़्यादा अपने इकोनॉमी को सक्सेस करते हैं, अपनी इकोनॉमी का डेवलपमेंट करते हैं, उतना ज़्यादा वो अपने इन्वायरमेंट का दोहन करते हैं। मतलब जैसे जैसे उनकी इकोनॉमी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे उनका डिग्रेडेशन होता जाएगा, किसका, इन्वायरमेंट का। एक लेवल के बाद जब वो एक मैक्सिमम लेवल रिच कर जाएंगे, जब वो अपना इनकम अच्छा कर लेंगे, अपनी पर कैपिटा इनकम उनकी अच्छी हो जाएगी, उसके बाद वो इकोनॉमी को देना शुरू कर देते हैं, मतलब इन्वायरमेंट को पे करना शुरू, शुरू कर देते हैं। एग्जाम्पल है सारी की सारी रिच कंट्री जो इतना डोनेट करती हैं, है ना, इन्वायरमेंट के लिए, तो वो कैसे कर पाती है? पहले उन्होंने भरपूर मात्रा में इन्वायरमेंट का दोहन किया है, अपनी इकोनॉमी को अच्छा किया है, उसके बाद वो इन्वायरमेंट के लिए पे कर रहे हैं। अभी हमारे इंडिया जैसी कंट्री और ऐसी मिडिल इनकम कंट्री और जो है लो इनकम कंट्री, ये अपने सर्वाइवल के लिए जिस संसाधन का उपयोग करते हैं डेवलपमेंट के कार्य के लिए, वो होता है पूरी तरह से एनवायरमेंटल, और उससे होता है एनवायरनमेंट का लॉस। लेकिन they can't do anything for that, वो कुछ कर नहीं सकते। रेदर कि नए टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बहुत सारी चीज़ों को अब तो हैंडल किया जा रहा है, लेकिन फिर भी प्रकृति का दोहन ही हो रहा है। तो कहने का मतलब है, ये तो खैर क्यूजनेट्स कर्व के बारे में था।
लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि इस तरह की जो बिल्डिंग है, इस तरह का जो स्ट्रक्चर है, इसको सोलर पंक कहते हैं, न्यूज़ में है। ये एक तरह का नया शोकेसिंग आर्ट है जो अवेयरनेस दिखाता है इन्वायरमेंट के प्रति, क्लाइमेट चेंज के प्रति, पॉल्यूशन के प्रति। और इसके बारे में अभी हर जगह इस तरह के जो सोलर पंक है इसके बारे में हर जगह जो है ये हर माध्यम से, म्यूज़िक के माध्यम से, फैशन के माध्यम से, लिटरेचर, आर्किटेक्ट, हर माध्यम से टैटू बनवा करके इसको जो है प्रमोट किया जा रहा है। तो that is a important thing that we have to know. For the exam point of view, we have to know कि ये सोलर पंक क्या होता है, यही अपने लिए इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम। नेक्स्ट हम बात करते हैं गवर्नर से संबंधित और आर्टिकल 433 ए जो है इससे संबंधित। सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने एक बात करी है। क्या बात किया है? सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है गवर्नर के अंदर जो अंडर आर्टिकल 161 के तहत कॉन्स्टिट्यूशन में जो ये पावर दिया गया है, क्या पावर दिया गया? पार्डन का पावर, यानी पार्डनिंग पावर जो है, और दूसरा जो है पार्डन पावर का, देखो पार्डन के फाइव टाइप्स होते हैं, राइट। पार्डनिंग पावर के फाइव टाइप्स होते हैं। आर्टिकल 72 में पार्डन पावर के बारे में डिफाइन किया गया है। तो गवर्नर के पार्ट पे बात करें तो 161 के अंदर जो है गवर्नर भी पार्डन कर सकते हैं, प्रेसिडेंट तो पार्डन करते ही हैं, क्षमादान देते ही हैं, गवर्नर भी देंगे। और यहाँ पे कम्यूट की बात की जा रही है। कम्यूट का मतलब हो जा रहा है सेंटेंसेस जो कि हेवी सेंटेंसेस है उसको लाइट में कन्वर्ट कर देना। लेट सपोज किसी को कैपिटल पनिशमेंट मिला हुआ है, समझ गए, तो उस कैपिटल पनिशमेंट को जो है अलग से चेंज कर दिया, अ, कुछ लाइट पनिशमेंट दे दिया कि चौदह साल का कारावास दे दिया या आजीवन कारावास दे दिया, ऐसा टाइप का कुछ दे दिया, समझ गए। तो ये सेंटेंस को रिड्यूस करना हुआ, हार्ड सजा को कम करना हुआ। सुप्रीम कोर्ट का कंसर्न यही है गवर्नर के रिगार्डिंग कम्यूट और पार्डन जो इनके अंदर आता है, समझ गए। तो ये बोला जा रहा है कि override the restriction imposed under section 433 है ना, ऑफ द क्रिमिनल प्रोसीजर्स। तो बोला जा रहा है क्रिमिनल प्रोसीजर्स के लिए जो आर्टिकल बताया गया चार सौ तैंतीस ए के तहत, क्या इस पे भी गवर्नर का अधिकार है? क्रिमिनल प्रोसीजर्स जो 433 ए के तहत बताया गया, क्या गवर्नर इन चीज़ों को रिवॉक कर सकते हैं? हाँ, नहीं। केस क्या है? केस हरियाणा से संबंधित है, हरियाणा की जो पुलिस है इसे संबंधित है। बोला ये जा रहा है कि रिमिशन, देखिए हरियाणा ने क्या किया है, एक पॉलिसी लाई है रिमिशंस के लिए। रिमिशन मतलब छूट, ये भी एक तरह का पार्डन का पार्ट है। पार्डनिंग पावर जो है इसका पार्ट होता है रिमिशन, कम्यूटेशन, रिमिशन, पार्डन खुद, ये सब पार्डनिंग पावर के पार्ट है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि किसी भी व्यक्ति को किसी भी व्यक्ति को एक्चुअली 433 जो ए है वो ये बताता है कि कोई भी व्यक्ति जिसको मिला हो आजीवन कारावास, यानी पूरा जो है लाइफ जो है प्रिजनमेंट उसको मिला हुआ है, तो उसको कुछ छूट है, कुछ रियायत है। क्या रियायत है? रियायत ये है कि अगर उस व्यक्ति की उम्र जो है 75 साल हो गई है, राइट, तो 75 साल के बाद वो व्यक्ति जेल में जाने का अधिकारी नहीं होता। मतलब अगर वो 75 साल का हो गया जेल में रहते रहते और उसको लाइफ प्रिजनमेंट्स मिला हुआ, लाइफ टाइम उसको जेल मिला हुआ है, आजीवन कारावास है और उम्र हो गई उसकी 75 साल, तो उसको छूट मिल जाएगा और वो जेल से निकल सकता है। या फिर सेकेंड कंडीशन क्या होता है, कभी-कभी कि स्टार्टिंग में अगर आजीवन कारावास मिला है, स्टार्टिंग में ही जो है अगर आपने 8 साल जो है जेल में बिता लिया है तो कुछ जो है टूल एंड टेक्निक का यूज करके आपको रिमिशन मिल सकता है, आजीवन कारावास वो कम हो सकता है, है ना। या फिर अगर आपको 14 साल का कारावास मिला हुआ है, 14 साल के लिए जेल मिला हुआ है, तो 14 साल में भी अगर आप 8 साल जेल में बिता लेते हैं तो यहाँ पे भी आपको रिमिशन मिलने के चांसेस हो जाते हैं आर्टिकल 433 ए के तहत। बस यही बात है। तो यहाँ पे जो है चूंकि हरियाणा में ये पॉलिसी आई तो पॉलिसी किसके द्वारा पास आउट होगी, गवर्नर के द्वारा। तो जब गवर्नर के द्वारा इन चीज़ों को देखा जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट वही बोल रही है कि अगर स्टेट की पॉलिसी बन रही है तो स्टेट की पॉलिसी सीएम बनाएंगे, सीएम एंड कैबिनेट, और वो किसके पास जाएगा, गवर्नर के पास जाएगा, गवर्नर उसको पास करेंगे। तो अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का कंसर्न यही है, क्योंकि ये पार्डन पावर के तहत आता है और पार्डनिंग पावर के तहत जो है सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का अधिकार होता है उसको डील करने का। तो क्या हमारे गवर्नर इसको हैंडल कर सकते हैं? क्या आर्टिकल 433 ए, 161 ए जो राष्ट्र, जो गवर्नर को पावर देता है पार्डन करने का, आर्टिकल 161 गवर्नर को पावर देता है पार्डन करने का, तो क्या इतना अधिकार है कि वो 433 ए को भी देख सकते हैं या नहीं? यही आर्टिकल है, राइट। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, जो है नेक्स्ट बात करते हैं, ये डिस्कस किया हुआ है आपसे, ये मेरा कई दिनों पहले मुझे लगता है जब पहली केस ही आई थी तो मैंने आपसे जीका वायरस एंड निफा जो वायरस है इनके बारे में डिस्कस किया था आपसे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि हमारा आर्टिकल क्या है, तो देखिए यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो है, है ना, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने क्या किया है कि जो जीका वायरस है इसके संक्रमण को, मतलब जो इसका जो संक्रमण हो रहा है इससे, तो इससे कैसे निपटा जाए, है ना, इससे कैसे निपटा जाए, इसकी रोकथाम कैसे की जाए, कैसे मॉनिटर किया जाए, तो इन सब चीज़ों के लिए जो सपोर्टिंग सिस्टम होता है वो स्टेट गवर्नमेंट को देने की बात की गई है और स्टेट गवर्नमेंट को भी बी अलर्ट मोड में डाला गया है। स्पेसिफिकली महाराष्ट्र की बात करें तो पुणे डिस्ट्रिक्ट पे ज़्यादा नज़र है, सरकार थोड़ा ज़्यादा चिंतित है, पूरी तरह से केसेस वहाँ पे बढ़ रहे हैं। हम बात कर लेते हैं जीका वायरस के बारे में। तो देखो ये जो है मच्छरों के काटने से, मच्छरों के कारण होती है, मॉस्क्यूटोज़ के कारण होती है। आपको नाम याद रखना है क्या, आप देखो एडिस मॉस्क्यूटोज़, इसके कारण ये होती है। और आपको एक बात और याद रखना है, इसी मॉस्क्यूटोज़ के कारण एक और बीमारी, एक नहीं बहुत सारी बीमारियां होती हैं, like what, yellow fever, chikungunya, ठीक है। तो येलो फीवर, चिकनगुनिया और जो है ये हम देख रहे हैं कि अभी जो है जीका वायरस वाला, तो ये सब इस मॉस्क्यूटोज़ के कारण होता है, काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन फैलाती है। और जो है प्रेग्नेंट जो वुमेन होती है उनके लिए तो बहुत ही खतरनाक है ये मच्छर, तो ये मॉस्क्यूटो से बिल्कुल ही बचना है। और अगर हम बात करें क्या प्रेजेंट में कोई दवाई, कोई मेडिसिन है इससे निपटने के लिए, तो बिल्कुल भी नहीं। देयर इज़ नो वैक्सीन, कोई भी वैक्सीन, कोई भी ड्रग अवेलेबल नहीं है जीका वायरस के जो है इन्फेक्शंस को रोकने के लिए, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। और अगर हम बात करें ये कहाँ से कब से निकली है, तो मुझे क्या, मैं अपनी जो प्रीवियस क्लास हमारी थी जब हमने इसको डिस्कस किया था आपके साथ, तो मैं बताई थी कि ये जो है कहाँ से निकला है। तो देखो युगांडा याद होगा आप सभी को, 1947 में जो है मंकी के अंदर, मंकी के अंदर ये फाइंड आउट किया गया था 1947 में युगांडा में, और वहाँ से ये फैला है, मंकी से फैला है ह्यूमन में। तो मंकी से फैला है ह्यूमन में, मतलब, मतलब ये कैसा है, ये जेनेटिक्स बीमारी है। और अच्छा ये बताइए जो है वर्ल्ड जेनेटिक्स डे जो है हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं, बताइए, पढ़ाया हुआ है कई बार। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं भूमिपुत्रा के बारे में। भूमिपुत्रा क्या है और क्या है गोवा का संबंध भूमिपुत्रा से? बोला जा रहा है who is Bhumiputra in Goa, सवाल बनेंगे, सवाल बनेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम देख रहे हैं एग्जाम, आप समझिए कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं भूमिपुत्रा के रिगार्डिंग, और ऐसा लगेगा कि यार हिस्ट्री से क्वेश्चन आ गए हैं, ऐसा फीलिंग आएगा, लेकिन वो हिस्ट्री नहीं होगा। एक्चुअली में गोवा की असेंबली में एक बिल पास किया गया है जिसका नाम है भूमिपुत्रा अधिकारिणी बिल 2021। है क्या? देखो गोवा सरकार का ऐसा मानना है कि जो पर्सन गोवा के अंदर जो है रह गया और उसकी उम्र जो है तीस साल हो गई, मतलब काफ़ी सालों से गोवा में रह रहा है, पढ़ाई लिखाई सब कुछ वही हुई और वो कायदे से उम्र का तीस साल का हो गया है, तो उसको माना जाएगा भूमि पुत्रा, है ना, सन ऑफ द सॉइल, भूमि का पुत्र माना जाएगा। कहाँ पे? गोवा में। गोवा सरकार उनको कंसिडर करती है और इस तरह से भूमिपुत्र कंसिडर करने के बाद उस पर्सन को जो है बहुत सारे अधिकार प्राप्त होंगे वहाँ पे। जैसे वो पर्सन जो है क्लेम कर सकता है, घर बना सकता है, प्रॉपर्टी खरीद सकता है। बस इतना लिमिटेशन दिया गया है कि 250 स्क्वायर मीटर से अधिक का नहीं, यानी 250 मीटर स्क्वायर का घर वो बना सकता है, खरीद सकता है। वो भी कब तक? जो प्रॉपर्टी बनी हुई है बिफोर 2019। तो 2019 एक पैरामीटर दिया गया है, 2019 के बाद नहीं, यानी 2019 से पहले तक जो है जो भी पर्सन गोवा में जो है रह रहे हैं वो अपनी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। देखो गोवा आपको पता ही है, गोवा हमारा वो स्टेट है, गोवा हमारा एकमात्र वो स्टेट है, है ना, जहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम देखेंगे कि सिर्फ अगर हम बात करें गोवा की तो यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड है। बात बाकी हाँ सिक्स जुलाई मधुमय मंडल जी सही है। तो अभी यहाँ पे गोवा एकमात्र हमारा एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, यानी एकल कानून लागू है, एक जो है सिंगल जो है नॉर्म्स लागू है। ऐसा नहीं कि हम जो है धर्म के आधार पे कोई और कानून का प्रयोग करें। हमारे इंडिया के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी आर्टिकल 44 जो है वो किसी भी स्टेट के द्वारा लागू नहीं किया गया है। तो बड़ा कंसर्निंग होता है गोवा जैसे स्टेट में जाके ज़मीन खरीदना और इन सब चीज़ों को देखना। तो ये इसलिए ये बिल पास किया गया, बहुत सारी फैसिलिटी वहाँ पे लोगों को मिल रही है। अब ये इम्प्लीमेंट कैसे होगा, ये तो बैकग्राउंड, ये तो पूरी की पूरी कहानी हो गई है ना। अब देखना है कि इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा सरकार के द्वारा। तो सरकार बोलती है भूमिपुत्रों को, भूमिपुत्रों को उनका अधिकार देने के लिए एक भूमिपुत्रा जो है अधिकारिणी होंगे। तो भूमिपुत्र अधिकारिणी जो होंगे उसमें आएँगे कौन-कौन? तो वास्तव में भूमिपुत्र अधिकारिणी जो है एक तरह की क्या है, कमेटी है। याद रखेंगे भूमिपुत्रा तो पर्सन हो गए, भूमिपुत्र अधिकारिणी एक कमेटी है। इस कमेटी में कौन-कौन बैठेगा? तो डेप्यूटी कलेक्टर जो कि उस भूमिपुत्र अधिकारिणी को अधिकार देने के लिए जो कमेटी बनाई जाएगी उसके चेयरपर्सन जो होंगे डेप्यूटी कलेक्टर होंगे, अदर ऑफिसर्स जो होंगे वो भी इन्वॉल्व होंगे। देखेंगे हम यहाँ पे जो है डिपार्टमेंट ऑफ टाउन से and town and planning, town and country planning जो है इनके अधिकारी वहाँ पे मौजूद होंगे और फॉरेस्ट एंड इन्वायरमेंट के जो अधिकारी होंगे वो भी वहाँ पे मौजूद होंगे। साथ ही साथ जो है यहाँ पे मामलेदार जो होंगे, ठीक है, तो वो भी अवेलेबल होंगे। तालुक लेवल पे जो तालुकाज होते हैं, है ना, तो वहाँ पे स्मॉलेस्ट डिवीजन जो हम लोग करते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट का, तो जो तालुक है, तालुक के मेंबर्स भी वहाँ पे क्या होंगे, अवेलेबल होंगे। तो इस कमेटी में इतने सारे लोग होंगे, जब भी कोई पर्सन का ऐसा इश्यूज आएगा और सारे के सारे डिसीजंस, यानी भूमिपुत्रा को लेकर के अगर ज़मीन का कोई विवाद है या किसी तरह की कोई इशू हो चुकी है या किसी को अपने प्रॉपर्टी का क्लेम करना है, तो वो जो है इस कमेटी के द्वारा ही देखा सुना जाएगा।
और अगर कोई इश्यूज होते हैं तो विद इन थर्टी डेज इसका निपटारा किया जाएगा। तीस दिनों के तहत तहत जो है सारी चीज़ें क्लियर कर दी जाएंगी। और ये डिस्प्यूट्स अगर होता है यानी कोई विवाद होता है तो इसको देखा जाएगा एक अलग तरह के जो है, मान लीजिए कि अगर कोई विवाद हो गया है तो अगर मान लीजिए भूमिपुत्र अधिकारिणी जो कमेटी है इनके द्वारा सॉल्व नहीं हो पाया तो कहाँ जाएगा, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के सामने जाएगा। ट्रिब्यूनल क्या होता है, देखो ट्रिब्यूनल कुछ वैसा बहुत बड़ा रॉकेट साइंस चीज़ नहीं है। ट्रिब्यूनल भी एक तरह का पैनल है, जज का पैनल है। जो जज होते हैं उनके पैनल की बात होती है, जिसमें आठ दस पाँच ऐसे जज होते हैं, ऑड नंबर में ही जज होते हैं, इवन नंबर में जज कभी नहीं होते, याद रखेंगे। तो एक तीन पाँच सात नौ मैक्सिमम ग्यारह हो सकते हैं। और ग्यारह तभी होंगे जब वो कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ों को देखने की बात हो, माने संवैधानिक चीज़ों को देखने के लिए हो तो अधिक से अधिक ग्यारह होंगे। तो ट्रिब्यूनल में ग्यारह तो नहीं होते, हार्डली तीन या पाँच होते हैं, हार्डली तीन या पाँच होते हैं बड़े से बड़े ट्रिब्यूनल में। नौ और ग्यारह तो बहुत बड़ी बैच हो जाती है जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल इशूज़ को देखने के लिए होती है। तो तीन और पाँच कम से कम होते हैं यहाँ पे। तो ये भी एक तरह का जजों का पैनल है, इसमें जज भी हो सकते हैं और एक्सपर्ट पर्सन भी हो सकते हैं। जैसे इसमें पाँच सदस्य हैं या तीन सदस्य अगर डाले गए हैं तो हो सकता है दो जज हो और एक जो है इन्वायरमेंट के एक्सपर्ट हो, या फिर मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए कोई और केस है, इन्वायरमेंट वाला केस नहीं है, दूसरा केस मान लीजिए फाइनेंशियल केस है कुछ, तो वो फाइनेंस के एक्सपर्ट्स उसमें हो सकते हैं, तो वो फाइनेंशियल ट्रिब्यूनल कहला गया। अगर इन्वायरमेंट वाले होंगे, इन्वायरमेंट के इश्यूज को देख रहे हैं, तो ग्रीन ट्रिब्यूनल जो हम लोग बोलते हैं वो हो गया। तो इस तरह से बहुत तरह के ट्रिब्यूनल हमारे यहाँ बन सकते हैं। आर्टिकल 323 ए और 323 बी ट्रिब्यूनल से संबंधित है। आगे बात करते हैं यहाँ पे एक चीज जो आपके दिमाग में आनी चाहिए, तो क्या यहाँ पे कोर्ट कोई इंटरवीन कर सकती है अगर किसी का जमीन विवाद बहुत बड़ा है, ट्रिब्यूनल के द्वारा सेटलमेंट हुआ है, हम खुश नहीं हैं, तो क्या हम कोर्ट में मूव कर सकते हैं? एक बड़ा सवाल है। तो बड़ा सवाल का छोटा सा आंसर है नो। मतलब यहाँ पे देखो, जब लॉ बन रहा है और लॉ में ही बोला जा रहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट हो या स्टेट की हाई कोर्ट हो, उनके कंसर्निंग का ये पार्ट नहीं होगा। भूमिपुत्र अधिकारिणी या फिर जो ट्रिब्यूनल्स हैं वही इनको देखेंगे, ठीक है। और ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि मैटर को जल्दी से जल्दी सॉर्ट आउट किया जा सके। सारी की सारी पावर जो है भूमिपुत्र अधिकारिणी और ट्रिब्यूनल के हाथ में दे दी गई है, इसलिए कोर्ट का इंटरवीन करने का कुछ बनता नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर बात फंडामेंटल राइट से हो जाएगी ना, तो कोर्ट इंटरवीन करेगा, जो कि सुओ मोटो एक्शन के तहत होगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं हम यहाँ पे एक्सरसाइज जो है आ, हम देखेंगे, आप देख सकते हो यहाँ पे।
तालसीमन जो है सैबरे के बारे में है। तो अभी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए क्या है, हालाँकि इस एक्सरसाइज का, इस मिलिट्री एक्सरसाइज का अपने इंडिया से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि इंडिया ने, इंडिया इसे पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो फिर हम पढ़ क्यों रहे हैं? पढ़ इसलिए रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया ने अपना इंटरेस्ट शो किया है कि इंडिया को भी ज्वाइन करना चाहिए। ये बिगेस्ट वॉर गेम एक्सरसाइज है मिलिट्री का, ये जो है इंडिया को ज्वाइन करना चाहिए। और ये बोला गया कि इंडिया 2023 में जब ये होगा, 2021 के बाद 2023 में होगा, यानी हर दो साल के गैप के बाद ये एक्सरसाइज कंडक्ट किया जाता है। वैसे ये 2005 में स्टार्ट हुआ था, 2005 के बाद 7, 9, 11, समझ गए, हर दो साल के गैप के बाद ये होता है। और वैसे कभी-कभी एनुअली भी होता है, लेकिन ज़्यादातर दो साल का गैप देखा गया है। तो ये बोला गया कि 2021 के बाद जो नेक्स्ट 2023 में होगा, इसको ज्वाइन करना है इंडिया जो है ये करे तो बेस्ट बेटर होगा। अब इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है कि ये दो दो जगह ही होते हैं, मतलब एक बार कभी ऑस्ट्रेलिया होस्ट करता है इस एक्सरसाइज को, तो कभी यूएसए होस्ट करता है। तो कायदे से यहाँ पे दो मेजर पार्टनर नजर आ रहे हैं, एक है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की जो हम बात करें डिफेंस फोर्स, एंड दूसरा जो है यूएसए की मिलिट्री है। ये दोनों ही पार्टिसिपेशन करती है। अप्रॉक्सीमेटली सत्रह जो है हजार सैनिक इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जो कि तीनों ही लेवल पे प्रैक्टिस होती है, ज़मीन पे प्रैक्टिस, एयर पे प्रैक्टिस और समुद्र में प्रैक्टिस, तीनों ही तरह की प्रैक्टिस इसमें इन्वॉल्व होती है। अगर हम बात करें मेंबर्स नेशन की, तो Canada, Japan, New Zealand, South Korea and UK जो है इसमें इन्वॉल्व है। इंडिया नहीं है, इंडिया 2023 में ज्वाइन करेगा और डेफिनेटली हम ज्वाइन करेंगे, ऐसा जो है स्पेकुलेशन दिखाई दे रहा है, क्योंकि वैसे भी हम क्वाड के मेंबर हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें तो क्वाड की बात करें तो यूएसए भी आ जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया भी आ जा रहा है और जापान भी आ जा रहा है। तो तीन क्वाड मेंबर तो यहाँ पे इन्वॉल्व है, तो इंडिया क्यों ना ज्वाइन करे। ये क्वाड मेंबर आपको पता ही है चाइना को काउंटर करने के लिए है साउथ चाइना सी में, और ये मिलिट्री एक्सरसाइज भी जो है ये उस रूट को टच करता है, यानी साउथ चाइना सी के तहत को भी, पार्ट को भी ये टच करेगा। चाइना के लिए बहुत ही कंसर्निंग है। सेकेंडली इसका चाइना पार्ट नहीं है, that is very very important. इस एक्सरसाइज में चाइना आपको नहीं दिखाई दे रहा। और क्वाड की बात करें तो क्वाड भी जो है वो चाइना के अगेंस्ट है, चाइना के प्रिविलेजेस जो बढ़ रहे हैं उसको रोकने के लिए है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, बस ये लास्ट आर्टिकल होगा हमारा। अभी हाल ही में जो है हमारे यहाँ जो ये फ्रॉग है, तो फ्रॉग की एक छोटी सी, बहुत ही ज़्यादा छोटी सी प्रजाति जो है ये फाइंड आउट हुई है, जिसका नाम है, आप देख सकते हो, नाम रखा गया है बेसिकली यहाँ पे हम देखेंगे तो मिनेरवराया जो है पंटली। तो मिनेरवरा पेंटली ये फाइंड आउट किया गया है। हालाँकि मिनेरवरा जो है वो फ्रॉग की पहले से ही चलती फिरती प्रजाति है, कहने का मतलब ये प्रजाति है पहले से, लेकिन इस प्रजाति के अंदर एक छोटी सी फ्रॉग फाइंड आउट की गई है, साइज वाइज काफ़ी छोटी है और ये डिस्कवर किया गया है। कहाँ पे डिस्कवर किया गया है? केरला एंड तमिलनाडु के कोस्टल रीजन्स में, वेस्टर्न घाट्स वाले रीजन्स पे ये फाइंड आउट किया गया है। ये स्पेसीज जो है इंडेमिक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। और इसके बाद ही बात करें तो ये सबसे ज़्यादा स्मॉलेस्ट है, ये तो हम बता ही चुके हैं, फ्रॉग की प्रजाति है। उसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए ये जो है आप देखो कौन से फैमिली से बिलोंग करती है, तो ये जो है डाइकोरोलॉजिसिडिया जो फैमिली है फ्रॉग की, उससे बिलोंग करती है। याद होता है याद करना, नहीं याद होता है ये वाला तो इसके लिए पैनिक नहीं होना। मेनली जगह याद रखना है, नाम याद रखना है। अच्छा, इस जो मिनरवा पेंटली के अंदर जो ये छोटी सी फ्रॉग फाइंड आउट की गई है, इसका नाम जो है अलग से थोड़ा सा रखा गया है, जो कि प्रोफेसर जो है दीपक पेंटल, तो दीपक पेंटल जो कि पेंटल ही है ना, तो दैट्स वाई, तो दीपक पेंटल के नाम से ये डिराइव किया गया है, क्योंकि फ्रॉग का नाम तो ये सिर्फ है, पेंटली लास्ट में जोड़ा गया है प्रोफेसर के नाम पे, क्योंकि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट प्रोवाइड किया रिसर्च में, इनका बहुत योगदान है, तो इसके लिए मोटिवेशन के लिए। नेक्स्ट एज यूजुअल आपका होमवर्क वाला क्वेश्चंस, ओके, तो सॉरी होमवर्क वाला क्वेश्चन बोल रही हूँ, ये जो है आपका आ, हम कह सकते हैं करंट अफेयर का एमसीक्यू। जल्दी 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 अब इसका आंसर करना शुरू कर दीजिए। Which of the following India's first जो है indigenously built aircraft carrier begins sea trials, आपको बताना निम्नलिखित में से जो है भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत जो है वो समुद्री आ, हम कह सकते हैं कि परीक्षण के लिए शुरू किया गया है। क्या होगा? विक्रांत, चक्रा, खंडेरी, कलवरी और करंज। तो क्या होगा आंसर? तीन आ गया है आंसर, आंसर तीन आ गया है, वन आ गया, आर डी डेविस्टोन जी वन, सोनू पाल चार, टैगोर नीलम बता रही हैं तीन और सरिता रावत पाँच, बस। मधुमय मंडल जी ए, यश जायसवाल वन, एग्जैक्टली तो आ गया है वन, इसका आंसर बिल्कुल सही है। वन नंबर का आंसर वन है जी, है ना, वन नंबर का आंसर वन है। विक्रांत जो है हमारा आईएनएस विक्रांत जो है ये अभी हम कह सकते हैं कि फर्स्ट इंडिजिनसली है, इंडिजिनसली माने पूरी तरह से स्टेट ऑफ आर्ट का यूज़ किया गया है, ठीक है। ये एयरक्राफ्ट है, इंपॉर्टेंट याद रखोगे, सी ट्रायल के लिए है ये।
चलिए सेकेंडली बात करते हैं, ये तो नहीं बना पाओगे, मुझे पूरा उम्मीद है आप सभी से, तो बनाना भी नहीं, मैं बता दूंगी आपको। How much amount of S B I net profit in a quarter one of a financial year 2021-22। तो थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एसबीआई से संबंधित है, तो आपको बताना है यहाँ पे कि एसबीआई का क्वार्टर वन में जो है 2021-22 के क्वार्टर वन में कितना की कमाई उमाई हुई है। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर जो होगा आपको याद रखना है 6504 करोड़, ठीक है, बस। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड नंबर, आपको बताना है क्या, Qazigund Banihal tunnel open for traffic testing, it is situated in which of the following state. बताया गया है काजीगुंड बनिहाल जो सुरंग है यानी टनल है वो अभी यातायात के लिए यानी ट्रेवल के लिए ओपन किया गया है टेस्टिंग के लिए। ये किस राज्य में है स्थित आपको बताना है, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश। बनिहाल पास बताएंगे? अरे काहे इतना पैनिक हो रहे हो, जम्मू एंड कश्मीर में टिक लगा दो कभी कभी, ठीक है। तो यहाँ पे सोनू पाल जी बता दिए है जम्मू एंड कश्मीर। चलिए इसके बाद यहाँ पे आ रहा है आंसर, विकल्प का भी आ गया है चार। चलिए अब हम बात करते हैं चार नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर तो सभी लोग समूह में देंगे, समूह में सही करेंगे। बोला गया है Lovlina Borgohain has won a bronze medal in Olympic 2020 related to which of the following sport. Boxing है, रेसलिंग है, बैडमिंटन है और जो है, जो है डिस्क थ्रो है या फिर टेनिस है। चार नंबर का आंसर क्या होगा? विकल्प का आ गया है वन, आशीष वन, अभिनव बॉक्सिंग, सही है, क्योंकि लिखा ही हुआ था ना थर्ड बॉक्सर बन गई है ये, तो ये बॉक्सिंग में है, ठीक है, याद रखेंगे। बात करते हैं हम यहाँ पे recently which of the following state announce rupees 11,500 crore package for flood victims repair workers. आपको बताना है किस राज्य ने बाढ़ पीड़ितों के लिए जो है इतने रुपए की धनराशि के पैकेज की घोषणा की है। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला, उड़ीसा, बिहार। जहाँ फ्लड आ रहेगा वहीं होगा ना, ये फ्लड आया, फ्लड जहाँ पे हमेशा आता होगा वहीं होगा। ऐसा हमारे कोई स्टेट नहीं दिखाई दे जहाँ पे फ्लड नहीं आया, आता है हर वक्त। आंसर क्या होगा? फाइव का वन, थग लाइट जी बता रहे वन, अभिनव वन, होलिका वन, विकल्प वन, सरिता जी क्या बता रही है वन, अच्छा नीलम जी का है तीन, हम्म चलो सही है। तो अभी यहाँ पे जो है, अ, दिव्या का बता रही है कि ये महाराष्ट्र एग्जैक्टली, तो महाराष्ट्र इज अ करेक्ट। बधाई हो सभी को, सभी ने वन बताया।
छः number, US Coast Guard Day has been observed which of the following state. चलो बहुत सभी का आंसर आ चुका था यहाँ पे, जो है सिंह गायत्री, अ, फिर और क्या है, कलोल डेव एम आर मतलब महाराष्ट्र, संदीप जी का भी आ चुका था। चलो बहुत लोगों का, यश जी का भी आ चुका है। अभी छः नंबर का आंसर दीजिए, यूएस कोस्ट गार्ड डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है? एक, दो, तीन, चार, पाँच अगस्त। बताओ, अभी तो पढ़ाई हो ना। सिक्स का फोर। हम्म, इसमें तो कोई समय देने की जरूरत भी नहीं है, ये तो अभी पढ़ाई हुई हूँ, दो तीन दिन से यही चल रहा है, तो आपको याद भी रखना है। Mankaur who died of a heart attack is a sprinter from which of the following city? Mankaur जिनकी जो है मृत्यु हो चुकी है दिल के दौरे पड़ने से, आपको बताना है वो जो है धावक थे, है ना, किस शहर से संबंधित हैं ये आपको बताना है। इम्पॉर्टेंट है, बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। देखो इनको ना चंडीगढ़ का चमत्कार भी कहा जाता था, इनका जो नाम है वो याद रखोगे। इनको जो है ये इतना फास्ट मतलब दौड़ते थे कि इनको चंडीगढ़ का चमत्कार कहा जाता था, मिरेकल ऑफ चंडीगढ़ के नाम से ये जाने जाते थे। 105 वर्ष की उम्र में जो है इनकी मृत्यु हुई है। आठ नंबर क्वेश्चन की बात अगर हम करें तो आठ नंबर क्वेश्चन क्या है, BRO has restored connectivity at जो है आप देख सकते हो क्या, यारलुंग लामंग है ना road in Yarlung Lamang road in which of the following state. तो बीआरओ आपको पता ही है, बीआरओ क्या काम करती है, हमारी बीआरओ का क्या फंक्शंस है। तो फिलहाल तो इसका आंसर दीजिए, है ना, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो कि बनी है 61 में, 1961 में, हेडक्वार्टर दिल्ली है। आपको बताना है कि इनका जो, इनका काम तो आपको पता ही है, कंस्ट्रक्शन करना है, काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्ट करते हैं ये, ना केवल इंडिया के अंदर बल्कि आउटसाइड दो इंडिया है ये भी कंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करते हैं। भूटान के अंदर भी कंस्ट्रक्शन, नेपाल के अंदर भी कंस्ट्रक्शन, बांग्लादेश के अंदर भी कंस्ट्रक्शन जो है वहाँ से हेल्प मांगने के बाद इन्होंने की है, इंडिया ने की है। तो अभी इसका आंसर क्या हो जाएगा आठ नंबर का, आठ नंबर का आंसर होना है अपना तीन, यानी Arunachal Pradesh is a correct answer, important है, याद रखेंगे। और ये जो है कनेक्टिविटी देगा, क्यों कनेक्टिविटी की हम बात करें, क्योंकि हमेशा जो होता है ना क्लाउड वगैरह जो होता है, मतलब नेचुरल कैलामिटीज़ अगर आ गई, जैसे बादल फटना, बारिश बहुत ज़्यादा हो गया, तो ये कनेक्टिविटी जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है अरुणाचल प्रदेश से संबंधित। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नौ नंबर की बात करें तो नौ नंबर में क्या बोला गया है यहाँ पे, क्वेश्चन है यहाँ पे Krishi Karuna project has been launched by which of the following state. तो कृषि करुणा प्रोजेक्ट जो है वो कौन से स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है, आपको बताना है। असम, केरला, पंजाब, उड़ीसा, तमिलनाडु। तो आंसर क्या होगा? देखो केरल के तिरुवनंतपुरम, याद रखना है, केरल के तिरुवनंतपुरम की जो है पल्लिकल पंचायत है ना, पल्लिकल पंचायत तिरुवनंतपुरम की बात कर रहे हैं हम, केरल की बात कर रहे हैं हम। ये हाईटेक खेती को बढ़ावा देने के लिए, बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक खेती, हाईटेक खेती हो पाए, इसके लिए जो है ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। दस नंबर की बात करें, रिसेंटली कैबिनेट अप्रूव्ड किए हैं, कैबिनेट अप्रूव्ड जो है समग्र शिक्षा स्कीम फॉर स्कूल एजुकेशन, और ये कितने पीरियड्स के लिए, कौन से पीरियड्स के लिए आपको बताना है। मैं समग्र शिक्षा पढ़ाया हुआ है, आपको बताना है यहाँ पे फिलहाल जो है आंसर। तो देखो दस नंबर का आंसर जो है याद रखना है एक अप्रैल 2021 से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च 2026, और इसके लिए सरकार जो है एक बहुत ही बड़ी जो है धनराशि एलोकेट कर रही है। तो धनराशि जो है इम्पॉर्टेंट है, आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में जो है रुलाने वाले जो प्रश्न होंगे वो इससे बन सकते हैं। क्या 294, ये डेटा आप याद रखोगे, two nine four two eight three point zero four crore rupees का प्रावधान किया गया है। और अगर हम बात करिए तो टोटल फाइनेंशियल असिस्टेंस है, फिलहाल में सेंटर ने अभी दिया कितना है, टोटल का प्रोविजन ये है, अभी इतना दिया गया है one eight five three nine eight point two five. तो देखो ये नहीं याद रखोगे कोई दिक्कत नहीं, कितना दिया गया बार बार दिया जाएगा। तो ये two nine four two eight three तो आप याद रखोगे ही याद रखोगे, क्योंकि ऐसा इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि ये सरकार के द्वारा एलोकेटेड फंड है, किसी कंपनी की कमाई इनकम नहीं है। क्योंकि इनकम वाले जब प्रश्न आते हैं उनकी क्वार्टर वाले इनकम और ऐसा इनकम होता है, तो मैं खुद ही बोल देती हूँ कि इसको पढ़ लो, ये वीकली हम लोग पढ़ रहे हैं इसलिए इसको हम पढ़ ले रहे हैं, इसका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, कोई तात्पर्य नहीं है। तो इतना बड़ा सा पैसा दिया गया है, है ना। चलो आगे बात करते हैं हम यहाँ पे। देखिए मैंने आपसे कल बताया था कि मैं जो हूँ आपको क्लासिकल डांस के बारे में बता दूंगी, ठीक है। ये कल मैंने आपसे बात करी थी, classical dance is very important और अभी एग्जाम भी चल रहा है हमारा, तो एक बार सारी क्लासिकल डांस को हम देख लेते हैं। और यहाँ पे एक बात आपको याद रखना है, क्या आज सॉरी इसलिए क्योंकि क्योंकि, क्योंकि आज मैं स्टैटिक क्वेश्चन लेके नहीं आई हूँ, लेकिन चिंता नहीं करेंगे, स्टैटिक हम बहुत करेंगे। फिलहाल हम देख लेते हैं, मैं ना कल बहुत ज़्यादा स्टैटिक लेके आऊँगी, पक्का वाला प्रॉमिस, लेकिन आज कोई स्टैटिक नहीं लेके आई हूँ क्योंकि जो है ये डिस्कस करना था। देखिए क्लासिकल डांस की हम बात कर रहे हैं तो क्लासिकल डांस जो है वो इन्वॉल्व हुआ है हमारे जो है कंट्री के अंदर और हमारी सभ्यता के अंदर ट्वेल्थ सेंचुरी से नाइनटीन सेंचुरी के आसपास में। और, और अगर हम बात करें इसका सोर्स क्या है तो संगीत नाटक जो है ये हम बात कर रहे हैं इसकी। और मेन जो सोर्स है वो आता है क्या, हमारा जो भरतनाट्यम जिसकी बात हम कर रहे हैं, तो वा-, वास्तव में जो भरत मुनि हैं उनके द्वारा इसका पूरा का पूरा जो है कंस्ट्रक्शन तैयार किया गया था, समझ गए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं क्लासिकल डांस की। तो क्लासिकल डांस जो होते हैं बेसिकली दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक होता है तांडव और दूसरा होता है क्या, ला, जो है लास्य। एक होता है तांडव, दूसरा होता है लस्य। तांडव का मतलब होता है मूवमेंट्स और जो है रिदम्स, और लास्य का मतलब होता है ग्रेस, है ना, भाव, रास, फेशियल एक्सप्रेशन। और अगर हम बात करें यहाँ पे तो तीन मेन कंपोनेंट है, एक है नाट्य, नृत्य और जो है नाट्य, नृत्य और नृत्य, ठीक है। ये तीन कंपोनेंट है किसके, क्लासिकल डांस के। क्लासिकल डांस के ओवरऑल जो है तीन कंपोनेंट है, दो भाग हैं, तीन कंपोनेंट है। नाट्य का मतलब हो गया ड्रामा, राइट। दूसरा नृत्य का मतलब हो गया डांस मोमेंट, और जो है यहाँ पे नृत्य दिख रहा है आपको, इसका मतलब हो गया गेस्चर, फेशियल एक्सप्रेशन, मुद्रा जिसको बोलते हैं, पोस्चर, ठीक है। अब रास कितने हैं तो नाइन रास है। देखो एसएससी में आपको यही पूछा जाएगा कि रास कितने होते हैं, नाइन होते हैं, बस ये हो गया। लेकिन थोड़ा सा एक्सटेंशन अगर आप एग्जाम दे रहे हो, थोड़ा तैयारी कर रहे हो आप एसएससी से ऊपर, तो आपको ये पता होना चाहिए कि कितने रास हैं। तो लव एक रास का पार्ट है, हीरोइज्म इज अ लास्ट जो है रास का पार्ट है, और जो है किसी के ऊपर करुणा करना जो है ना, पैथोस दिखाना, ये जो है वो भी क्या है, रास का पार्ट है। किसी का जो है ह्यूमर्स क्रिएट करना वो भी रास्य का पार्ट है। गुस्सा होना, फियर है ना, डिस्कस करना, किसी से घृणा करना, वो भी रास का पार्ट है। उंडर करना या पीस की बात करें, ये सभी रास्य के पार्ट है। तो देयर आर नाइन रास जो कि मेंशन किए गए हैं हमारे नृत्य जो है संगीत नाटक में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। और ये सब जो है ये नाट्य शास्त्र जो है रिटर्न किया गया भरत मुनि के द्वारा, जो मैंने पहले आपको बताया। और अगर हम बात करें यहाँ पे, इन्होंने ही डांस के फीचर्स एंड फंक्शंस को बनाया है पूरी तरह से। और सबसे पहला जो इन्होंने बताया है वो है भरतनाट्यम के बारे में। भरतनाट्यम कहाँ पे होता है, तमिलनाडु की बात हम कर रहे हैं। क्लासिकल डांस भरतनाट्यम तमिलनाडु, ठीक है। तो ये जो है एक तरह का हम देखेंगे अभिनय का अभिनय दर्पण है एक तरह का, जिसमें बहुत सारी चीज़ें, इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें भरत मुनि के द्वारा जो लिखी गई नाट्य शास्त्र है वहाँ से मेंशन है, सोर्स उसका वही टेक्सचुअल जो मटेरियल है वही है। और अगर हम बात करें इसमें होता क्या है तो देखो ये सोलो डांस है, वो होता है ना स्लो मोशन वाला, तो ये स्लो सोलो डांस है। और इसमें होता क्या है कि सिंगल पर्सन ही परफॉर्मेंस करता है, समझिएगा वो तो बैकग्राउंड था। अगर हम भरतनाट्यम की बात करें तो इसमें सिंगल पर्सन ही परफॉर्मेंस करते हैं और अपने बॉडीज को सेवन अलग-अलग पार्ट होते हैं, इनको सेवन अलग-अलग मुद्राज हम कह सकते हैं, उसमें शो करना होता है। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे लिखा हुआ है अलरीपुआ, उसके बाद जतिस्वर्णा, उसके बाद शब्दा, वर्णा, पद एंड उसके बाद जो है थीलना एंड उसके बाद जो है श्लोका। नहीं याद करना है आपको, लेकिन ये जरूर याद रखना है कि भरतनाट्यम के अंदर जो है बॉडी के सात गेस्चर्स होते हैं, ठीक है। भरतनाट्यम तमिलनाडु, ये तो याद रखना ही रखना है। और अगर एग्जाम में जो पूछा जाता है कि इससे संबंधित जो है आर्टिस्ट कौन से, तो आपको याद रखना है जो है ई कृष्ण अय्यर और दूसरा रुक्मणी देवी जो है अरुंदले। तो रुक्मणी देवी अरुंदले जो है ई कृष्ण अय्यर, ये संबंधित है प्रोमिनेंट गुरु और हम बोल सकते हैं डांसर हैं कहाँ के, भरतनाट्यम के, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कथक के बारे में। तो कथक जो है ये वर्ड डिराइव किया गया है, वर्ड जिसका नाम है कथा, कथा मतलब स्टोरी, ठीक है। और कथक जो है वो फिफ्टीन सेंचुरी से सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास जो है ये भक्ति मोमेंट के दरमियान जो है ये फैला है। कथक डांस भक्ति मूवमेंट से कह सकते हैं आया है। सेकेंडली बात करें यहाँ पे तो मेनली जो प्ले किया जाता है वो राधा कृष्णा की स्टोरी पे जो फोक प्ले होते हैं, जो लोकल प्ले होता है वो किया जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं रास लीला। तो Raas Leela is a main आधार जो कि कृष्णा एंड राधा के ऊपर बेस्ड होता है। मुगलों की बात करें तो मुगल के दरबार में जो है ये सबसे ज़्यादा परफॉर्म किया जाता था और भी बहुत सारे नए नए फीचर्स एड ऑन किए गए। तो हम ये बात कर रहे हैं कि जो हिंदुस्तानी घराना है, तो देखो एक बात आप जान के रखो, नॉर्थ इंडिया में हिंदुस्तानी घराना चलता है डांस के मैटर में। ये घराना वो घराना है जहाँ पे जो आपके इस्लामिक स्टाइल, मुगल के जो स्टाइल थे, समझ गए, ये पूरे मुगल के स्टाइल और यहाँ पे हम देखेंगे जो रासलीला का सब कुछ है तो वो, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है वो मिलके बनता है हिंदुस्तानी घराने के सब कुछ जो है इन दोनों के मिलने से बनते हैं, यानी दो अलग-अलग कल्चर के मिलने से जो मिक्स वाला स्टाइल बना वो आपका कहलाता है हिंदुस्तानी, है ना। वो हिंदुस्तानी म्यूजिक भी है, हिंदुस्तानी डांस स्टाइल भी है, ठीक है, और हिंदुस्तानी घराना है, याद रखेंगे, जो इसको परफॉर्म कराती है। तो अभी यहाँ पे ये जो है हिंदुस्तानी घराना के द्वारा देखा जाता है। और अगर हम बात करें तो कथक जो है नॉर्थ इंडिया में ये प्ले होता है, इम्पॉर्टेंट है। और सेकेंडली इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है आपको क्या कि ये जो है क्लासिकल डांस है और इसके जो इम्पोर्टेंट पर्सन है वो लेडी लीला जो है सौकी, लेडी लीला सौकी एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पे डांसर हैं और कह सकते हैं गुरु हैं इस डांस के। उसके बाद जो है बिरजू महाराज और जो है जो है सितारा देवी, ये सब इम्पॉर्टेंट नेम है। इन सबसे और भी एमसीक्यूज बनेंगे तो इन सबको मैं एमसीक्यू के रूप में और डिस्कस कराऊँगी आपका रिवीजन कराते हुए। अभी यहाँ पे नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, कथकली। तो कथकली इज फ्रॉम केरला और अगर हम बात करें केरला में कथकली के अलावा और भी बहुत सारे डांसिंग परफॉर्मेंस है जिसको हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या क्या है। तो देखिए चकियार कुथु, उसके बाद जो है कुडी अट्टम, उसके बाद हम देख लेते हैं कृष्णा अट्टम, रामा अट्टम। तो जहाँ भी अट्टम अट्टम आएगा समझ लेना केरला पहुँच गए हैं, ठीक है। और जो है कथकली थोड़ा सा अलग हो जा रहा है यहाँ पे, तो एक इम्पॉर्टेंट है ये आप याद रखोगे, क्लासिकल डांस है ये। और हम यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है हमें। तो ये इसमें क्या होता है कि ये भी स्लो मोशन डांस ही है, बहुत सारे टेक्निक का यूज़ किया जाता है, स्पेसिफिकली बहुत ही हेवी मेकअप किया जाता है और बहुत ही जो है स्टनिंग जो है कस्टम पहना जाता है, ड्रेस जो है काफ़ी उभरा हुआ पहना जाता है। और इसमें जो डांसर होते हैं वो अलग-अलग रोल प्ले करते हैं, किंग का रोल प्ले कर रहे, गॉड का प्ले कर रहे, मतलब फिर दानव भी बन रहे हैं, ठीक है, इस तरह का रोल प्ले करते हैं। और सारे रोल जो होते हैं इनके फेशियल एक्सप्रेशन से होते हैं, माने अपने फेस का एक्सप्रेशन देते हुए सारे रोल को बताते हैं। इनके जो कैरेक्टर्स होते हैं डांस के वो इनके फेस पे लगाए गए कलर से मालूम चलता है। बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर जो है यहाँ पे यूज़ किया जाता है और different different colours different different character को शो करता है। जैसे ग्रीन कलर जो होता है वो नॉबिलिटी को स्लो कर शो करता है, ब्लैक कलर जो होता है वो विग्ड को शो करता है और रेड जो पैचेस होते हैं वो कंबाइन होते हैं, मतलब अगर वो बुराई को दिखाने के लिए तो रेड कलर ही प्रयोग किया जाता है। और जो है रॉयल्टीज जो होती है ना, एटीट्यूड रॉयल्टीज जो होती है, इसको भी दिखाने के लिए क्या किया जाता है, आपके जो है रेड कलर का प्रयोग किया जाता है। बात करें कुचिपुड़ी की, तो कुचिपुड़ी जो है आंध्रा का क्लासिकल डांस है हमारा, हम देख सकते हैं। और यहाँ पे बात करें कि ये जो है ट्रेडिशन डांस है, ट्रेडिशन डा, डांस है और ये जो है इसका जो बेसिकली पुराना नाम था वो यक्ष गाना था, यक्ष और यक्षिणी से संबंधित है, ठीक है। तो यक्ष और यक्षिणी जो होते हैं एक तरह का मैसेंजर माने जाते हैं हिंदुज्म में गॉड के, तो उनसे संबंधित है ये। सेवन सेंचुरीज में कुचिपुड़ी स्टाइल जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ था और यहाँ पे जो है ये कंसीव किया जाता है, देखो आप सिद्धेन्द्रनाथ योगी के द्वारा, ठीक है, ये स्टार्टिंग किया गया है। और ये जो है पूरी तरह से ट्रेडिशन बेस्ड है।
बहुत सारी चीज़ें यक्ष और यक्षिणी से संबंधित है, तो बहुत सारे टेक्स्ट बुक जो होते हैं उसमें इनकी बातें की जाती मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये कंपोज किया गया, जो बुक में लिखा गया कंपोज किया गया, संस्कृत भाषा में लिखा गया। और ये जो है नाम क्या है, कृष्णा लीला तरंगिनी। कृष्णा लीला तरंगनी जो कि एक कविता है, काव्य है, जिसमें इस डांस के का वर्णन है और ये लिखा गया है, आप याद रखोगे क्या, तीर्था नारा तीर्था नारायणा योगी के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट है, लिखा गया इनके द्वारा, बुक का नाम ये है, भाषा ये है। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो स्लो मोशन याद रखोगे तो सोलो डांस होता है यहाँ पे। बेसिकली तीन आइटम्स को ये शो करते हैं। एक होता है मंदुका जो है हम देखेंगे शब्दम, दूसरा होता है बाल गोपाल तारंग और तीसरा जो होता है वो ताल चित्रा नृत्य, ये तीन होते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। नेक्स्ट बात करते हैं मोहिनी अट्टम। देखो मोहिनी अट्टम का लिंक जुड़ता है लॉर्ड विष्णु से। कहा जाता है कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो अमृत निकला था और अमृत निकलने के बाद जो है वो अमृत को डिस्ट्रीब्यूट करना था, क्योंकि दानव और जो गॉड होते हैं उनमें लड़ाई शुरू हो जाती है, तो उस अमृत का डिस्ट्रीब्यूशन करना होता है, लेकिन अमृत दानवों को पिलाना नहीं होता है, जो है देवताओं को पिलाना होता है। तो इसके लिए लॉर्ड विष्णु जो होते हैं वो फीमेल का अवतार धारण करते हैं और उसके बाद जो है नाम उस कैरेक्टर का होता है मोहिनी, और वो जो होती है वो इस तरह का फीचर शेप बना करके काफ़ी स्टाइलिश और इस तरह का ब्यूटीफुल पोस्चर बना करके जो है डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू करते हैं अमृत का। वहीं से शुरू होता है मोहिनी अट्टम के बारे में। तो मोहिनी अट्टम लॉर्ड विष्णु, मोहिनी जो शब्द है वो लॉर्ड विष्णु को दर्शाता है और अट्टम जो होता है वो डांस को दिखाता है, राइट। तो यहाँ पे ये समझ लीजिए कि पूरी तरह से रिलीजियस टच है ये मोहिनी अट्टम। और अगर हम बात करें इसके बारे में, जो टेक्स्ट है, जो किताब है, आपको याद रखना है व्यवहारा जो है व्यवहारमला में लिखा गया है, जो कि 1709 में लिखा गया था। और अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये एक तरह की जो है पोएट है, कविता है, जिसमें इसकी चर्चा मिलती है, जो कि लिखा गया है बाद में। इसको लिखने वाले जो है ना इस इसके बारे में दो तीन राइटरों ने लिखा है, दो तीन राइटर जो है वो लिखे हैं। और लास्टली जो इंक्लूड किया गया है वो जो है कुंजन नाम्बिरा के द्वारा ऐड किया गया। वैसे स्टार्टिंग किया गया था किसके द्वारा जो है मज सॉरी मजमहंगलम के द्वारा, मजमहंगलम नारायणा के द्वारा जो है ये स्टार्ट किया गया था और एंड किया गया है किसके द्वारा जो है कुंजन नाम्बिर के द्वारा। नहीं याद रखोगे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 1709 जरूर याद रखना। मोहिनी अट्टम कहाँ है याद रखना है केरला, और क्या है पीछे की स्टोरी, मोहिनी का मतलब क्या है वो याद रखना है। और इसके बाद अगर हम बात करें जो फेमस एट ए टाइम जो है फेमस जो यहाँ पे आपको दिखेंगे इससे संबंधित, तो वो आपको याद रखना है क्या, जो है यहाँ पे देखो सुनंदा नैयर और जो है पल्लवी कृष्णा जो है बहुत ही फ़ेमस आर्टिस्ट है, इससे संबंधित याद रखोगे। नेक्स्ट उड़ीसी की बात कर लेते तो उड़ीसी जो भी है लॉर्ड विष्णु से संबंधित है। लॉर्ड विष्णु के जो है हम कह सकते हैं कि जो गीत गोविंदा जो कि जयदेव की लिखी गई है, जयदेव के द्वारा लिखा गया बुक जो कि गीता गोविंदा है, वहाँ पे लॉर्ड विष्णु का वर्जन, वर्णन मिलता है, उससे संबंधित है। ओडिसी डांस ओडिसी डांस के होते हैं छत्तीस पोस्चर, थर्टी सिक्स पोस्चर्स होते हैं, जिनमें चौका, त्रिभंगा, ये सब काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस है। तो देखो यहाँ पे बताया गया है त्रिभंगा, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि त्रिभंगा डांस जो है, त्रिभंगा पोस्चर किससे संबंधित है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन बनते हैं एग्ज़ाम में। हाँ, तो ये सब क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन बन जाते हैं, क्योंकि हम सब इतने ही पढ़ते हैं Orissa, Odissi dance Orissa, classical dance, बस बात खत्म, ये हो गया, इतना ही करके हम लोग छोड़ देते हैं, लेकिन काम बन जाता नहीं है इससे, कभी-कभी आगे थोड़ा सा देखना पड़ता है। तो ये देखो त्रिभंगा चौका मैंने बता दिया। सोलो डांस है, इतना याद रखना है कि सारे के सारे जो डांस हैं क्लासिकल वो सब के सब सोलो ही हैं। और इसके बाद अगर हम बात करें इसके प्रमुख कलाकार कौन से हैं, तो आप देखेंगे देखेंगे क्या सोनल मानसिंह और जो है हम देखेंगे नेक्स्ट जो है वो कौन है, केलुचरण महापात्रा। तो केलुचरण महापात्रा और सोनल मानसिंह ये सब इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी। बात करते हैं सातारिया जो कि आसाम से है, ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल कम है, क्लासिकल डांस बहुत ज़्यादा नहीं है, आठ ही है। अब यहाँ पे देखते हैं सतारिया की बात करते हैं तो सतारिया जो डांस है फिफ्टीन सेंचुरीज एडी में जो है ये स्टार्ट किया गया था। वैष्णव संत के द्वारा ये परफॉर्म किया गया, कहाँ पे, आसाम में। Shankara Dev is very very important, पता नहीं कितनी बार शंकरा देव से संबंधित वैष्णव पूछा गया है कि वैष्णविज्म का प्रमोशन जो है नॉर्थ ईस्ट के आसाम में जो किया गया किसके द्वारा किया गया, तो शंकरा देव के द्वारा किया गया। इन्होंने यहाँ पे जो है इस चीज़ को प्रमोट किया है। और डांस और म्यूजिक एक बहुत बड़ा आ, हम कह सकते हैं कि मोमेंट को जब इम्प्लीमेंट कराना होता है या कहीं पे उसको इन्फ्लुएंस करना होता है लोगों को, तो ये सब एक टूल एंड टेक्निक्स के तौर पे काम आते हैं। यहाँ पे बहुत सारे रिलीजियस कैरेक्टर को शो किया जाता है, जो आर्टिशियंस होते हैं, जो परफॉर्मर्स होते हैं उनके द्वारा, ठीक है। तो कहानी के माध्यम से जो भी कहानी रिलेटेड है विष्णु, लॉर्ड विष्णु से, उससे संबंधित ये डा, डांस का परफॉर्मेंस करते हैं और इस तरह से ये जो है एक तरह से भक्ति मोमेंट का पार्ट भी था। और अगर हम यहाँ पे बात करें कौन-कौन से यहाँ पे फेमस हैं, तो आपको याद रखना है क्या, जो है याद रखना है राजसी, एक सेकेंड, यहाँ पे जो है म्यूजिशियन का नाम जो है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड और थोड़ा सा अलग सा है और बहुत सारे भी हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये जो सत, सतारिया है और बेसिकली ये फ्री स्टाइल का भी हो जाता है, तो अलग-अलग तरीके से इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो फ्री स्टाइल का एक होता है ना कि बहुत एक व्यक्ति जिनका बहुत बड़ा रोल प्ले है, तो बहुत बड़ा रोल प्ले बस इनका ही आ जा रहा है, बाद बाकी थोड़ा फ्री स्टाइल स्टाइल में हो जाता है, तो ये एक अलग बात हो गई। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम मणिपुर की बात कर लेते हैं। मणिपुर से संबंधित मणिपुरिया, मणिपुरी जो होता है, मणिपुरी की बात करें, मणिपुरी डांस मणिपुर से संबंधित क्लासिकल डांस, और ये भी बात की जाती है अलग तरीके से, ये गॉड से संबंधित है, लॉर्ड शिवा और पार्वती से संबंधित है। ऐसा मान्यता होता है कि लॉर्ड शिवा एंड पार्वती जब अर्थ पे आते हैं और अर्थ पे आते हैं तो डांस परफॉर्मेंस करते हैं, तो जो डांस परफॉर्मेंस होता है वो उसी चीज़ को दर्शाता है मणिपुरी डांस में। ये इस तरह का स्ट्रक्चर पहने हुए जो होती है वो फीमेल को दिखाती है, यानी लॉर्ड पार्व गॉडेस पार्वती को दिखाया जाता है। और इसके अपोनेंट में इसी तरह के ड्रेस, बस ये लोअर वाला इस तरह का नहीं होता है, ठीक है, वो जो है मेल को दिखाता है, वो लॉर्ड शिवा को दिखाता है। इंपॉर्टेंट है, ये भी एक रासलीला का पार्ट है, ठीक है। और अठारहवीं सेंचुरीज में वहाँ के जो किंग थे, है ना, भाग्य चंद्रा जी, इसके द्वारा ज़्यादा प्रमोट किया गया, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। और ये मणिपुरी की संस्कृति का पार्ट है फिलहाल के टाइम में। चलिए नेक्स्ट जो है ये आपका आंसर है आपके क्वेश्चंस का, करंट अफेयर क्वेश्चंस का। और यहाँ पे है आपका होमवर्क क्वेश्चन, तो जल्दी से इसका स्नैपशॉट लेकर के आप इसका आंसर कीजिएगा कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। एंड हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सभी को बहुत बहुत थैंक यू।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.